जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम लोग शॉपिंग करेंगे पूरा मार्केट यहां का एक्स्प्लोर करेंगे यो मार्केट है आप पीछे हमारे देख सकते हैं यहां का एक छोटा सा मिनी मार्केट है और यहां से ही काफी लोग आते हैं शॉपिंग करते हैं हमने भी इस मार मार्केट है आप कुछ थोड़ा बहुत यहां से शॉप कर सकते हूं हेलो गाइज विलकम बैक तो माई चैनल नाजिकल हनी गाइज जैसा कि आपने हमारी लास्ट वीडियो में देखा था हम लोग हज्राहों में हैं तो ऐसा तो पॉसिबल हो ही ने सकता कि हम किसी नए जगा प बहुत अच्छा था तो चलिए मैं आपको अपने साथ ले चलती हूं वहां पर शॉपिंग करने हैं गाइज यह जो शॉप है यह वेस्टन ग्रूप आफ टेंपल्स के जस्ट सामने है राजा क्याफे के बगल में हैं गाइज इस शॉप का नाम सिल्क गाविंस है यहां का क अच्छा था यहां पर हमने काफी कपड़े देखे थे जैसे कूर्तिश the byट्टे स्काफ सकर्ड पारी डीसिंट कलेक्शन था यहां का यहां पर हम लोगों ने सिल्क और बैंबू से बने हुए दुपट्टे और साडीज भी देखे थे नो डाउट वो काफी यूनीक थे और काफी अच्छी क्वाल्टी के लिए और उनकी जो रेट थे वो भी काफी एकनॉमिकल थे आप कलेक्शन देख सकते हैं यहां पर बहुत अच्छा और बहुत ही यूज गराई थी यहां पर साडीज और दुपट्टों की मैंने भी कुछ अपने लिए शॉप किया था काईज दाम्बू और सिल्क की साडीज यहां पर लोकली बनती है जिसकी वजहां से यह काफी सस्ती थी काईज ही जो भईया हम लोगों को दील कर रहे थे इनसे बात करने पर हमें पता चला कि यह लोग ऑनलाइन भी इनका बिजनेस हैं अगर आपको कुछ भी चाहिए है तो आप इन से इनके नंबर पर कॉन्टाक्ट कर सकते हैं जो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर हम इनकी सारी दिटेल्स मेंशन कर देंगे यहां पर हमने मेंस वेयर भी देखा यह जो मेंस कुरते थे यह बहुत ही सस्ते थे और इनसकी कॉलिटी भी अच्छी थी और यह बैंबू से बने हुए फ्रेंड अब मिले चलती हूँ आपको अपने साथ जोल्री शॉपिंग कर दें नो डाउट गाईज यहां का जो जो जोल्री कलेक्शन था वो बहुत ही जादा एंटीग था आप जैसा कि देख सकते हैं वीडियो में हमने वहाँ पे इरिंग देखे थे रिंगس देखी ही सब कलेक्शन मुझे बहुत अच्छा ना historically हमने जो भी कलेक्शन यहाँ नेक्स्ट बहुत है देखा था वो जर्मन शिल्वर का था और प्योर सिल्वर में निर्द जर्मन शिल्वर का कलेक्शन मुझे काफी एंधीक लगा था वहाँ पर वस्ट ट्राइफ दिल्वन शॉप काईज यह हम लोग नेक्स्ट शॉप पे गए थे यहां पे हम लोगों ने प्योर सिल्वर की जूलरी देखी थी और प्रेशिय स्टोन्स भी थी दाइज नो डाउट यहां का कलेक्शन भी बहुत यूनीक था बहुत ही देंधी जूलरी थी यहां की थोड़ा कॉसली था इसका क्या बेश्ट प्राइस लगाएं गया थी ताउसन सेवनन्ड एट्टियू रूपीस यह स्टोन्स कॉन से हैं कमसा वाला यह एमरल है और यह सारे जरकन रिश्टोमें डायमंड निंगी होगा तामेंड लग जाएगा कुस का रेट लाग जाएगा रेट निग प्रिण है कि यहां पर एकाले स्टोन रिज्टोमेंड व्ला ठाक मेंफटे सेखने रेट करना हूँसे हैं यहां पर घ्रितेर श्टोमेंड टिम्टिश रिद अबकर Iyaan सब्सक्राइब आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और हेलफुल रहे आप लोगों के लिए जब भी आप खजड़ा हो जाए प्लीज हमें सपोर्ट करें हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब